माँ के शब्द उसका व्यक्तित्व गढ़ चुके थे। पीसीएमबी वाले बच्चे ही कामयाब होते हैं। माँ की भी क्या गलती बेचारी की? वो हमारे कोड़ी समाज का एक छोटा सा अंश मात्र थी, जिसमें आज भी वैज्ञानिकों, गणितज्ञों या इस ज्ञान से जुड़े पेशे वाले लोगों की जो इज़्ज़त अफजाई है, उसे देख उस इज़्ज़त और पैसे को पाने की होड़ में सभी मतवाले हैं। आप सुन रहे हैं कहानी जानी अनजानी, पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफ़र शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज आप मना रहे हैं जश्न, कहानियों और मेरे, आपका कहानी वाला पीयूष अग्रवाल के साथ। आशा करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे और कहानियों का आनंद ले रहे होंगे। पर एक काम जो आपको और करना है, वो है हमें लिखने का, हम तक आपके विचार पहुँचाने का, हमें बताने का कि आपको कहानियाँ और उनका वाचन कैसा लग रहा है। जैसा कि हम कहते हैं कि आप और कहानियाँ हैं तो कहानी जानी अनजानी है तो हमें ज़रूर लिख भेजिए। Hello H E L L O hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर P I Y U S H A G A R W A L dot com पर। अभी नहीं, ये एपिसोड सुनने के बाद। अब बात कहानी जानी अनजानी की चली है तो आज आपको इस पॉडकास्ट के बारे में भी कुछ बताता हूँ। इस शो का मकसद है आप सबको हिंदी में कहानियों से रूबरू करवाने का, जाने अनजाने लेखकों की कहानियाँ आप तक पहुँचाने का, बचपन की कहानियों के जादू को वापस लाने का, ऐसे राइटर्स को आप तक लाने का जिन्होंने कितना ही कुछ लिखा है, पर बहुत कम लोगों ने उनकी कहानियाँ सुनी हैं। साथ ही नए दौर के लेखकों को भी उभारने का, जिसके तहत हमने अनकही कहानियाँ प्रतियोगिता का भी आयोजन किया, जिससे आपकी डायरी के छुपे हुए पन्नों से कुछ कहानियाँ बाहर आए। और यकीन मानिए, ऐसा हुआ भी। हमने जब अनकही कहानियों के विजेताओं से बातचीत की तो इस प्रतियोगिता का होना सार्थक हुआ। तो आज के एपिसोड में आप मिलेंगे हमारी second runner up Tripti Verma ji से और सुनेंगे उनकी लिखी कहानी कामयाबी। तृप्ति जी फ़िलहाल यूएस में रहती हैं। इन्होंने एमबीए किया है और बतौर एचआर ये कॉर्पोरेट में जॉब कर चुकी हैं। फ़िलहाल ये ब्रेक पर हैं, अपने बच्चों की परवरिश के साथ साथ लिख भी रही हैं। अब लिखने की प्रेरणा इन्हें कहाँ से मिली और ये कहानी उन्होंने क्यों लिखी, ये तो हम जानेंगे उनसे बातचीत करके। इनके बारे में और जानकारी के लिए विजिट करें शो नोट्स हमारी वेबसाइट पीयूष अग्रवाल डॉट कॉम पर। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर।
कामयाबी, तृप्ति वर्मा। छोटी छोटी सी उंगलियाँ पेंसिल के स्पर्श से मानो सांस लेने लगती थी। फिर धड़कनों की रफ्तार थाम सफ़ेद कागज़ पर इतरा इतरा कर अपनी कल्पनाओं की दुनिया में घूमती फिरती। मानो कोई शहजादी हो। हर कमी को संवारती, हर नक्श को बेहतर करती, अपने पोरों से रंगों को फैलाकर खालीपन को भरती। बड़ी रॉबिन हुड हुई जाती थी वो उंगलियाँ। उन उंगलियों को किसी भी त्रिकोण, त्रिज्या या परिधि की गणनाओं में उलझना कभी नहीं भाया। किसी रसायन शास्त्र के समीकरण या भौतिकी की गति की विवेचना मानो सजा थी उनके लिए। पेंसिल से कुछ नया उकेरती और रंगों में खेलती हुई आरोही को अक्सर माँ आकर ज़ोर से डांटते हुए बोलती, पढ़ भी लिया कर कभी, ये कलाकारी काम नहीं आएगी। पीसीएमबी वाले बच्चे ही कामयाब होते हैं, चल हटा ये सब। और बेचारी आरोही माँ की डांट और उनके दिखाए भविष्य के चित्र से डरकर जल्दी जल्दी अपनी दुनिया समेट भिड़ जाती अंकों से और चुनौती दे डालती हर ठोस तरल गैस के संज्ञान को। पूरे जोश से उतरती थी वो शतरानी इस मैदान में। माँ की बात का ध्यान था उसे। पीसीएमबी ही जीवनदायिनी बूटी है, जैसे तैसे इस पर विजय पानी ही है। लेकिन थोड़ी ही देर में सारा जोश, सारा जुनून ठंडा पड़ जाता और कल्पनाएँ उसे आ घेर दी। अब वो अपने कॉपी किताबों पर नीली स्याही से कभी फूल बनाती तो कभी अक्षरों को जोड़ तोड़कर एक नया चेहरा बना उससे बातें करने लगती। बस यूँ ही चलता रहा सिलसिला। क्लास में नंबर अच्छे आना तो अकल्पनीय था। अरे, पढ़ाई लगन से करती तो नंबर आते ना। आरोही तो अपनी ही दुनिया में रहती, फिर भी जैसे तैसे पास हुई। घर वालों से जो डांट पड़नी थी सो पड़ गई। रही सही कसर वो लोग पूरा कर देते थे जिनके बच्चे अच्छे मार्क्स लाकर आईआईटी और पीएमटी की तैयारी में लगे थे। आरोही की समझ सिर्फ़ इतनी थी कि वो बुद्धू और नालायक है, जो कभी अपने परिवार को सुख नहीं दे पाई। पढ़ाई तो उसके लिए माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई से भी ज़्यादा मुश्किल काम था। उसे अपना भविष्य अंधकारमय सा जान पड़ता था। माँ के शब्द उसका व्यक्तित्व गढ़ चुके थे। पीसीएमबी वाले बच्चे ही कामयाब होते हैं।
माँ की भी क्या गलती बेचारी की? वो हमारे कोड़ी समाज का एक छोटा सा अंश मात्र थी, जिसमें आज भी वैज्ञानिकों, गणितज्ञों या इस ज्ञान से जुड़े पेशे वाले लोगों की जो इज़्ज़त अफजाई है, उसे देख उस इज़्ज़त और पैसे को पाने की होड़ में सभी मतवाले हैं। फिर उन्हें अपनी अंतर्मन की आवाज़ को ही क्यों न दबाना पड़े और उनकी इस इच्छा पूर्ति के लिए कुकुरमुत्तों की तरह उग गए मैनेजमेंट, टेक्निकल और मेडिकल कॉलेज उपलब्ध हैं। ऐसे ही एक कॉलेज में आरोही को भी दाखिला मिल गया। चार साल अटकने भटकने के बाद आरोही को भी एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी मिल गई। आज आरोही बहुत खुश थी। आज उसे लग रहा था कि माँ ने जीवन बर्बाद होने से बचा लिया। नौकरी प्राइवेट थी। प्राइवेट नौकरी करने वालों की हालत किसी बंधुआ मजदूर से बस जरा ही बेहतर होती है। अगर मुंशी प्रेमचंद आज के समय में होते तो न जाने कितने ही उपन्यास और कथाएँ लिख डालते इन शोषक और शोषितों पर। नौकरी में साल बीते। आरोही की शादी हुई उसी के जैसे किसी पीसीएमबी वाले से। बढ़ते परिवार और मातृत्व की जिम्मेदारियों ने आरोही से उसके जीवन के सबसे कठिन और उबाऊ परिश्रम का फल उसकी नौकरी छीन ली। अभी तक आरोही बेहोशी का जीवन जी रही थी। ऑफ़िस जाती, पैसे कमाती, मॉल जाकर शॉपिंग करती, पार्लर से लेकर मल्टीप्लेक्स तक के जीवन में आरोही सब कुछ भूल चुकी थी। या कहे कि उसके पास इससे कुछ इतर सोचने का वक्त ही नहीं था। मगर अब जब वो घर में होती, बच्चों के पीछे भागते भागते उसे सुबह से शाम हो जाती। अपने लिए समय तो दूर पैसा भी नहीं होता था, तब वो बड़ी खिन सी हो जाती। उसे तो ये बिल्कुल याद ही नहीं था कि कैनवस पर उतरी उनकी कल्पनाएँ और रंगों की दुनिया कैसे उसके काले सफ़ेद मन को खिला दिया करती थी। एक दिन बाज़ार में उसे उसके बचपन की सहेली शेफाली मिली। शेफाली और आरोही एट्थ क्लास तक साथ ही पढ़े थे। दोनों की बड़ी गहरी दोस्ती थी। हो भी क्यों ना, दोनों का शौक एक ही था, स्केचिंग और पेंटिंग का। आठवीं के बाद विषय अलग होने से दोनों की कक्षा अलग लगने लगी। आरोही को याद थी शेफाली ने आर्ट्स चुनी थी। आरोही ये सब याद कर आश्वस्त थी कि शेफाली कुछ नहीं कर पाई होगी जीवन में। बातें खत्म कर जब दोनों सहेलियाँ घर जाने लगी, तब शेफाली ने एक कॉल किया और थोड़ी देर में एक गाड़ी आती दिखी। आरोही ये देख शेफाली को छेड़ते हुए बोली, क्या बात है मैडम, बड़ा पैसा वाला पति मिला है तुम्हें। शेफाली हँसते हुए बोली तुम जानती हो उसे, रोहित याद है ना?
क्या? रोहित? वो जो हमारे स्कूल के चपरासी का बेटा था, जिसको फ़ीस माफ़ थी, तुमने उससे शादी की है? वो तो पढ़ाई में बेकार था हमेशा, सिर्फ़ ड्राइंग में ही नंबर आते थे उसके। तुमने क्या सोचकर उस बुद्ध से शादी की? वो भी गरीब। आरोही एक सांस में बोलती चली गई। मानो उसे शेफाली की चिंता ने आ घेरा हो और वो शेफाली की इस गलती के लिए उसे फटकारना चाहती हो। आरोही, तुम मेरे पति के बारे में बात कर रही हो। शेफाली ने लहजे में जरा तलखी लाकर आरोही को बीच में टोकते हुए कहा। आरोही को अब थोड़ा अपनी बेवकूफ़ी का एहसास हो गया था। वो अब चुपचाप शेफाली की बात सुन रही थी। शेफाली आगे बात बढ़ाती हुई बोली, ये क्या अमीर गरीब होशियार बुद्धू बोले जा रही हो? कोई इंसान अपनी पसंद से गरीब नहीं होता और गरीबी कोई छूत का रोग भी नहीं है। गुर्बत हमारी सोच में होती है। ये बुद्धू और होशियार की बातें तुम कह रही हो? तुम कितनी अच्छी ड्राइंग करती थी, लेकिन तुमने वो विषय लिए जिनमें तुम हमेशा बुद्धू बनती रही। ना तुमने अपने विषयों को मन से जिया और ना ही तुम अपने रंगों की दुनिया को छोड़ पाई। तुमने मेरे चुने विषयों की हँसी उड़ाई थी, आज उसी विषय ज्ञान के बूते पर मैंने और रोहित ने अपना आर्ट स्कूल खोल लिया है। हम दोनों आज भी पेंटिंग करते हैं और उतनी ही खुशी से करते हैं जैसे स्कूल में किया करते थे। और हाँ, मेरे दोनों बच्चे हम आपसी सहयोग से संभाल लेते हैं। ड्राइवर ने हॉर्न बजाकर कहा मैडम जल्दी करिए, ट्रैफ़िक जैम होना शुरू हो गया है। शेफाली को अचानक गाड़ी का ख्याल आया। ओह ओह अभी मुझे जाना होगा, हम फिर मिलेंगे। वो जल्दी से आरोही के गले लगी और भागकर गाड़ी में जाकर बैठ गई। गाड़ी चल दी। शीशे नीचे कर शेफाली ने आरोही की तरफ़ बाय बाय करते हुए हाथ हिलाया। आरोही ने भी हाथ हिलाकर शेफाली को विदा किया। आज इस बात को दो साल बीत गए थे। शाम का वक्त था, आरोही अपनी बालकनी में सुकून से बैठी चाय पी रही थी और उसकी सात साल की बेटी सानवी पास ही में कुछ ड्राइंग बना रही थी। हाँ, सानवी की ड्राइंग बचपन वाली आरोही के ड्राइंग से कहीं ज़्यादा बेहतर थी। हो भी क्यों ना, सानवी अपनी शेफाली मौसी के आर्ट स्कूल में बेस्ट स्टूडेंट जो थी। तृप्ति जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका कहानी जानी अनजानी में और बहुत बहुत बधाई अनकही कहानियों में आपकी कहानी सर्वश्रेष्ठ कहानियों में सिलेक्ट होने के लिए। आ, हमें बहुत ही बहुत आनंद आया आपकी कहानी पढ़कर। जैसा कि हमारे एक जज ने कहा था आपकी कहानी के बारे में कि आपकी कहानी सरल है, साधारण नहीं। आपकी कहानी से मुझे पूरी तरह आशा है कि कामयाबी की जो सीढ़ियाँ जो लोग आज चढ़ कर आए हैं और जिस तरह से उनका जीवन बीता है, उन्होंने भी अपना कोई, अपने जीवन का कोई एक रंग देखा होगा। तो पहला सवाल उसी से उसी से लिंक है कि भाई कामयाबी जो कहानी है और इसमें जो आरोही जो किरदार है, जो भी आरोही के साथ में हुआ वो इतना असल क्यों लग रहा है?
जी।
क्या उससे, क्या उसका आपके जीवन से कोई कनेक्शन है? क्या इस कहानी का, इस कहानी को आपने खुद घटते हुए देखा है अपने जीवन में या अपने किसी जानकार के जीवन में?
जी, आपने सही कहा। जैसा कि आप बोल रहे हैं कि आरोही का किरदार, कहानियाँ हमेशा हमारे आसपास के माहौल से इंस्पायर्ड होती हैं। इसमें सभी हम अपनी छवि देख सकते हैं। ऐसा मैंने भी कहीं ना कहीं फील किया है। मैंने अपने आसपास बहुत होते हुए देखा है। आज की टाइम में अगर हम बोलें, जो हम लोग जो अपने जनरेशन से गुजर के आए हैं, तब भी यही होता था कि हाँ भाई एक सर्टेन स्ट्रीम पकड़ ली कि यही दो फील्ड हैं, इनमें निकल जाओ तो आप सफल हो, तब आप कामयाब हो। जो बच्चे पढ़ रहे हैं, हर कोई इतना ज्यादा नहीं अपने बारे में सोच पाता या इंट्रोस्पेक्ट कर पाता या इतना गहन होता। वो सिर्फ ये है कि हाँ पापा मम्मी ने बोला है चलो यही ठीक है कर लेते हैं।
हम्म
अक्सर ऐसा करते जाते हैं, करते जाते हैं, आगे बढ़ते भी जाते हैं, जिंदगी भर उनको समझ नहीं आता कि वो किस ट्रैक पे थे। कुछ को आता है, कुछ को नहीं आता।
हम्म
तो ऐसा ही आरोही का किरदार भी था उसमें, अगर आप देखें तो आखिर तक भी वो इसी गुमान में थी कि भाई परफेक्ट है सब कुछ। उसको एहसास हुआ आखिर में जाके जब उसने अपनी आँखों से देखा कि नहीं, जीवन की सच्चाई कुछ और भी है।
एकदम एकदम। और जब वो शेफाली से मिलती हैं और फिर शेफाली जब उन्हें बताती है कि उन्होंने रोहित से शादी की है तो उसके बाद जो उनका जो एक आउटबर्स्ट है कि भाई कैसे, क्यों, कैसे कर लिया तूने ये वो, एक एक हद तक तो वो लगता है कि भाई वो अपने दोस्त के लिए बहुत कंसर्न्ड है, इसलिए वो ये सब बोल रही है। एक तरह से इसलिए कह रही है क्योंकि उनका कोई भ्रम टूट गया हो। जैसे कि उन्हें उन्हें अचानक से लगा कि अरे कोई इतना कामयाब कैसे हो सकता है जब उन्होंने ये वाला रास्ता अपनाया जिसके लिए मुझे मना किया गया था, जो मैं नहीं अपना पाई।
जी बिल्कुल, आपने सही पहचाना। एक तो यही कि ऐसा भी हो सकता है, और दूसरा इसके पीछे ये था कि लड़कियों को मैं, अगर आप देखें मेरी कहानी का मुख्य किरदार लड़कियाँ ही हैं।
हम्म हम्म हम्म।
रोहित सिर्फ़ एक ऐसा है जिसका सिर्फ़ नाम इस्तेमाल किया गया है। लड़कियों को बचपन से क्या सिखाया जाता है? अच्छे घर में जाएगी, राजकुमार आएगा, तेरे नखरे उठाएगा, तेरे खर्चे उठाएगा, थोड़ा स्टेटस मेंटेन करना है तो तुम भी नौकरी कर लेना, और आखिर में बच्चे ही पालने हैं।
<laughs> हम्म
तो वही सब उसमें मतलब क्या उसने सोचा था, क्यों एक गरीब लड़का क्यों नहीं, क्यों तुम सिर्फ़ एक उसी के पीछे भागते हो जो गाड़ी में आए तुम्हें उठा के ले जाए।
हम्म
अगर हमें एक लाइफ जीनी होती है। दूसरा, अगर मैं आपसे बोलूं कि आज की तारीख में अगर हम पहले की बात करें, गाँव देहात में बच्चे एंजॉय किया करते थे, नेचर एंजॉय करते थे।
हम्म
अभी पूरा ध्यान होता है, बच्चा स्कूल से आता है, ये कोचिंग वो कोचिंग, एट्थ क्लास से या और भी पीछे आप ले लो, उससे पहले उनको कोचिंग में धकेल दिया जाता है। विल दे रियली अंडरस्टैंड कि लाइफ की रियलिटीज क्या है? वो तो आगे ही नहीं निकल पाएँगे इन सब चीजों से कि ये गणित है, ये विज्ञान है, उनके अंदर क्या है वो जान ही नहीं पाएँगे। और ऐसे में जैसे आपने बोला, मैं सच्चे ऐसे लोगों को जानती हूँ कि जिनके साथ ऐसा है, वो आज भी उनको नहीं पता कि वो क्या लाइफ जी रहे हैं, और वो उसे ही सिर्फ नोट गिनना, गाड़ी, बंगला, इसी को कामयाबी समझते हैं, मन से खुश नहीं दिखते।
बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरती से कहा आपने। और तृप्ति जी यूएस में रहती हैं, उनके दो प्यारे प्यारे बच्चे हैं और मैं कहूँगा कि वो बच्चे बहुत लकी हैं क्योंकि उन्हें उस, उन सब बातों से नहीं गुजरना पड़ेगा कि उनकी माँ भली बात ही समझती है कि भाई जो बढ़ती उम्र है उसमें जिस तरह से करियर, जिस तरह से आदमी क्या करना चाहे, आगे बढ़ के वो चुना जाए, वो रास्ता सीधा नहीं होता, वो रास्ता सिर्फ़ दो तीन नहीं होता, बहुत सारे चॉइसेस होते हैं। आपसे आखिरी सवाल यही करूँगा कि भाई आपकी कहानी में आपने एक लाइन को बहुत हाईलाइट किया है, पीसीएमबी वाले बच्चे ही कामयाब होते हैं,
जी।
क्यों?
उसके पीछे मैं बोल सकती हूँ कि मैं शायद अपना एक्सपीरियंस बोलूं। मैं जिस परिवार और जिस माहौल में रही हूँ, वहाँ पर अगर कोई बच्चा मैथ और साइंस में अच्छा कर रहा है, वो जीनियस है। बाकी चाहे तुम कुछ भी करो, वो काउंट ही नहीं होता। अगर आप ड्राइंग में अच्छे हो, अगर आप लिखने में अच्छे हो, अगर आप सिलाई कढ़ाई में अच्छे हो, या आप घर के काम, वो काउंट ही नहीं होगा। हाँ भाई देखो देखो उसका आईआईटी में सिलेक्शन हो गया, हाँ देखो देखो <laughs> उसने वो अपना वो जो ओलंपियाड जीत लिया, तो ठीक है, अच्छी बात है वो लोग कर रहे हैं, लेकिन ये दो ही क्राइटेरिया तो नहीं होते आगे बढ़ने के। अगर कोई अच्छा कर रहा है तो वो, और अगर हम खास तौर से बात करें, जितने भी हमारे दिग्गज हैं, जिनकी मूर्तियाँ शहरों में लगी होती हैं, जिनकी हम कहानियाँ पढ़ते हैं या जिनका हम इंस्पिरेशन लेते हैं, वो सब पीसीएमबी वाले तो उनमें से कितने थे आप गिन के देख लीजिए।
हम्म, जरूर। आपने इतनी हाईलाइट करके थी तो ये लाइन मुझे भी कहीं छू गई कि भाई हाँ, ये जीवन का एक सत्य है जिससे हम सब गुजरते हैं और आशा करता हूँ एक समय ये आएगा जब हमें ये लाइन हाईलाइट ना करना पड़े। Thank you so much Tripti ji, आपकी कहानी शेयर करने के लिए, आपकी कहानी के पीछे की कहानी शेयर करने के लिए, और मैं आशा करता हूँ कि भाई हमारे सुनने वालों को आपकी कहानी बहुत पसंद आई हो। Thank you.
जी शुक्रिया।
तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी और तृप्ति जी से बातचीत के अंश। जब हमने इनकी कहानी पढ़ी तो हमें लगा कि यह कहानी कहीं ना कहीं हमें अपनी रोज़मर्रा की सच्चाइयों से रूबरू करवाती हैं, जिस दौर से शायद हम सब भी कहीं ना कहीं गुजर चुके हैं या गुजर रहे हैं। क्या आपके पास भी ऐसा कोई वाक्य है जो आपको कहानी सुनते ही याद आया? हमें ज़रूर बताएँ और लिख भेजिए hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। तो बस बने रहिए कहानी जानी अनजानी के साथ। इस नोट पर मैं आपसे विदा लेता हूँ। हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें आपकी पसंदीदा पॉडकास्टिंग ऐप पर और एप्पल पॉडकास्ट पर अपना रिव्यू भी दे। मुझे यह बताते हुए बहुत ही खुशी मिल रही है कि हम भारत में एप्पल पॉडकास्ट पर टॉप थ्री फिक्शन पॉडकास्ट में आते हैं और ये सब आप लोगों के कारण ही है। आप सुन रहे थे कहानी जानी अनजानी पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।